नमस्कार दोस्तो दोस्तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा स्टॉक लेके आया हूँ जो की है आलोक इंडस्टीज लिम्टेड का जी हाँ दोस्तो दोस्तो आलोक इंडस्टीज लिम्टेड कपड़ा उद् है जी हाँ दोस्तों यह cloths industry से related है दोस्तों दोस्तों यह April fabric, bowen fabric, nighted fabric, home textiles, bed linen, terry towel, shopping bags आदी बनाती है दोस्तों दोस्तों आलोक industries में reliance industries limited की जो holding है 40.01 पिस्तत है जी हाँ दोस्तों इसमें जो shareholder है वह reliance industries limited है जो इसके 40.01 फिस्तों की holding करता है इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि यह आलोक industries reliance industries की एक एकाई है जी हाँ दोस्तों यह reliance industries की ही company है जो की आलोक industries है क्योंकि वह 40.01 फिस्तों की stock उसमें hold कर रहा है और अभी कोरोना के समय में भी आपने देखा होगा news सुनी होगी कि reliance industries ने अपनी कपड़ा और परधान एकाई आलोक industries को निजी सुरच्छा उपकरन PPE kit बनाने का काम दिया था जी हाँ दोस्तों reliance industries ने आलोक industries को कोरोना के समय में जो PPE kit की मांग थी वह आलोक industries में बनवाई थी जी हाँ दोस्तों जो चीन से जो आ रही थी यानि की चीन की चीन से जो PPE kit मंगाई जा रही थी उनकी जो उत्पादन चमता यानि गुडवतता है वो अच्छी नहीं थी और उतना वो पूरा नहीं कर पा रहा था चीन तो Reliance ने आलोक industries जो की उसकी कमपनी है वहां से PPE kit तयार करके पूरे भारत में सप्लाई किया है तो आप समझ सकते हैं कि इस कमपनी का future भविश कितना अच्छा है यह कमपनी Reliance Industries के हातों में है तो इसका जो भविश है वह आने वाले समय में बहुत ही अच्छा है आप सभी लोग जानते हैं कि Reliance Industries कितनी दिगज कमपनी है और उसके हातों में आलोक industries की कमान है और दोस्तों कल आलोक industries के quarterly results आ रहे हैं जो की बहुत ही बहतरीन और सांदार आने वाले हैं यहां से दोस्तों यह stock एक बहुत ही बड़ी लंबी छलंग लगाने वाला है यहां से एक बहुत ही बड़ी लंबी छलंग लगाएगा यह stock जिहां दोस्तों कल इसके result आ जाएंगे उसके बाद इस stock यानि इस share को पकड़ पाना मुश्किल हो जाएगा तो दोस्तों आप लोग चाहें तो अभी इसमें investment करके बहुत अच्छा फाइदा कमा सकते हैं जैसा कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि आलोग इंडेस्टीज का जो stock है वे सुक्रवार के दिन 23 रुपए 50 पैसे पर बंद हुआ है आप लोग चाहें तो अभी इसमें investment करके अच्छा फाइदा कमा सकते हैं दोस्तों दोस्तों आलोग इंडेस्टीज का जो share है वे अभी काफी सस्ते दामों पर मिल रहा है क्योंकि इसने 3 जुलाई 2020 को 53 रुपए हाई बनाया था उसके बाद दोस्तों यह 27 रुपए पर आ गया था और 27 रुपए पर आने के बाद उसके बाद यह 7 अगस्त 2020 को दुबारा 40 रुपए पर चला गया उसके बाद इसमें कुछ गिरावट देखने को मिली दोस्तो और यह अभी 30.50 रुपे पर बंद हुआ है अब यह है रेजल्ट का इंतजार कर रहा है जो कि दोस्तो कल आने वाले हैं और बहुत ही बहतरीन और सांदार रेजल्ट आने वाले हैं कल और उसके बाद इस स्टॉक को पकरपाना मुश्किल होगा तो दोस्तो आप लोग चाहें तो अभी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और दोस्तो अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इसको कैस में बाई कीजिए और इसको अपने डीमेट एकाउंट में इसक इसको hold कीजिए यह अगले 2-3 साल में दोस्तो 140 रुपए से लेके 150 रुपए के बीच टेट करता हुआ नजर आने वाला है क्योंकि जैसे जैसे quarter league इसके जरेंट आते जाएंगे वैसे वैसे इसका profit बढ़ता जाएगा और इसके share stock का भाव भी बढ़ता जाएगा क्योंकि आने वाले समय में कपड़ा उद्योक की मांग बहुत अधिक होने वाली है क्योंकि अब तो कोरोना की vaccine भी आ गई है उसके injection भी लगाए जा रहे हैं तो industry में अब मांग बहुत तेजी से बढ़ने वाली है और quarterly quarterly इसके result भी अच्छे आएंगे तो यहां से इस stock एक बहुत ही बड़ी लंबी छलांग लगाएगा और अगले 2-3 साल में दोस्तो इसका target जो है वो 140 रुपै से 150 रुपै आने वाला है तो आप लोग चाहें तो अ इसकी delivery ले लीजिए जी हां दोस्तो दोस्तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी लोग अभी मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं बहुत ही जल्द एक नए stock पर वीडियो बनाऊंगा जो की और भी अच् पानी से पहुँच जाएगा और दोस्तो आप मेरे YouTube चैनल के बारे में अपने दोस्तों को भी बताईए कि वह लोग भी मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब कर लें जिससे वह लोग भी मुझसे जोड़ जाएंगे वह लोग भी मेरा वीडियो देख पाएंगे तो दोस्तो आप सभ लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद